हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आप सभी सामने फिर से हाजिर हूं लेकर यहाँ पे bitcoin की सारी की सारी ताज़ा अपडेट। आज भी दोस्तों हम लोग करेंगे टेक्निकल एनालिसिस को, साथ ही यहाँ पे करने वाले ढेर सारे न्यूज़ को कवर। तो वीडियो को शुरू से पूरा जरूर देखना। एंड बाकी दोस्तों अगर आपको क्रैकर्स की आवाज़ आए तो I am sorry, लेकिन ट्राई करते हैं कि कल से वीडियो मॉर्निंग में शिफ्ट कर दें, जब तक 2-3 दिन ये क्रैकर का सीजन रहेगा, ताकि आपको जो ऑडियो है वो प्रॉपर यहाँ पे मिल पाए। बाकी दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबको रिमाइंड करना चाहूँगा कि दोस्तों अगर अभी तक आपने टेक्निकल एनालिसिस के कोर्स में एनरोल नहीं करा है तो यहाँ पे दोस्तों चल रहा है दिवाली ऑफर, जिस पे आपको मिल जाएगा 25% का डिस्काउंट टेक्निकल एनालिसिस के कोर्स के ऊपर। एंड यस, इसके साथ आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं सिग्नल ग्रुप को भी। इसकी जो पूरी इन्फॉर्मेशन है डायरेक्टली आप वो मुझसे ले सकते हैं मेरी इस मेल आईडी pixelsnapshot@gmail.com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी टेलीग्राम आईडी @CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। सो फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूँ bitcoin के चार्ट के ऊपर। यह है दोस्तों bitcoin bitmex चार्ट, जो कि हम हमेशा से लेते हैं। एंड फाइनली दोस्तों यहाँ पे breakout हो गया है असेंडिंग ट्रायंगल का, जिसके बारे में हमने बहुत ज़्यादा वीडियोस के अंदर बात यहाँ पे करी थी। एंड अगर इसकी दोस्तों हाइट के हिसाब से यहाँ पे बात की जाए इस असेंडिंग ट्रायंगल के, तो जो टारगेट हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो है दोस्तों यहाँ पर लगभग $18,000 का, यानी कि ये वो टारगेट है जिसको कि हम एक्सपेक्ट करें मार्केट यहाँ पे जाएगा। लेकिन मार्केट का जो मोमेंटम है इतना सॉलिड नहीं लग रहा है, क्योंकि breakout के टाइम पे हमने हमेशा देखा कि जो प्राइसेस है वो ज़्यादा स्पाइक करते हैं। इस टाइम पे वो चीज़ें नहीं हुई हैं। एंड इवन that जो वॉल्यूम है वो स्टिल यहाँ पे कम है। तो यहाँ पे आप सभी लोगों के लिए एक अलर्ट है, क्योंकि प्राइस बहुत ज़्यादा पंप कर चुका है। एंड इसके बाद अब कॉशियस हो जाना चाहिए हम लोगों को, क्योंकि अगर यहाँ से मार्केट चेंज होता है तो हमें फिर दूसरे जो अपोजिट रेट है यानी कि शॉर्ट के, उनके लिए भी यहाँ पर रेडी रहना पड़ेगा। अब ये जो दोस्तों व्हाइट लाइन हम लोगों ने यहाँ पे ड्रॉ करी थी, जो कि लगभग लगभग $16,000 के आसपास है। हम इस लाइन के ऊपर अब ध्यान देना होगा कि ये लाइन के ब्रेक होने का मतलब, या फिर अगर प्राइसेस के नीचे आ जाती है तो इसका सीधा सा मतलब है कि कहीं ना कहीं जो मार्केट है उसका अप ट्रेंड खत्म होकर डाउन ट्रेंड की तरफ वो शिफ्ट होना चाहता है। तो ये लेवल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहेगा और जब तक इसके ऊपर प्राइस बना हुआ है हम अपने जो टारगेट है 18,000 तक यहाँ पर रख सकते हैं। एंड यस, आप जो भी इसके मिड में भी टारगेट रखना चाहते हैं 17,000 16,000 के जो भी टारगेट्स हैं वो भी आप यहाँ पे डेफिनेटली देख सकते हैं। लेकिन फिलहाल में प्राइस की बात करें तो प्राइस बुलिश है। एंड ईएमए रिबन के हिसाब से बात करें तो ईएमए रिबन का जो अभी करंट बेस है वो हमें 15,928 के आसपास देखने को मिल जाता है। यानी कि अगर वापस से प्राइस यहाँ पे टेप डाउन करे और वापस बाउंस कर जाए तो भी हमारे लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी यहाँ पे हो सकती है। अगर इस चीज़ को हम लोग डेली में देखने की कोशिश करते हैं तो मार्केट बहुत ज़्यादा दूर है ईएमए रिबन से। एंड अगर इसको ईएमए रिबन को टेस्ट करने आना है तो लगभग 14,700 के आसपास आना होगा। जैसे कि मैंने कहा कि अगर 16,000 के नीचे आता है तो फिर मार्केट के अंदर हमें थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल सकता है। एंड वो करेक्शन के लिए हम लोगों को यहाँ पर रेडी भी रहना होगा। वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम यहाँ पे डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गई है। मैकडी और आरएसआई लगभग लगभग बहुत ज़्यादा हाईएस्ट टेरिटरी के अंदर यहाँ पे ट्रेड कर रहे हैं। वहीं पर अगर हम लोग 4 आवर के हिसाब से बात करें तो 4 आवर में भी वॉल्यूम डिक्लाइन है। मैकडी एंड आरएसआई थोड़ा सा ठीक है, इस टाइम पे 60 के ऊपर है, तो हम शॉर्ट टर्म कुछ टाइम के लिए बुलिश रह सकते हैं। मे बी हमें 18,000 का जो टारगेट है वो ईजिली अचीवेबल होते हुए यहाँ पे मिल सकता है। तो बस दोस्तों bitcoin में इतना ही है, आप इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रख सकते हो। एंड ऑब्वियसली मैंने आपको लेवल बता दिए, इन दोनों लेवल्स पे आप फोकस यहाँ पे रख पाएंगे। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं हम लोग CME future gap के बारे में। तो यहाँ पर एक छोटी सी गैप हमें देखने को मिली थी, बट वो ऑब्वियसली इतनी कोई खास नहीं थी। एंड स्टिल जो मार्केट है वो आज यहाँ पे बंद हो जाएगा लगभग फ्राइडे को। अगर आज के देखें हम लोग तो यस आज फ्राइडे, तो आज यहाँ पे जो CME market का है वो आज बंद हो जाएगा और फिर मंडे को खुलेगा। तो मे बी हमें कोई सी गैप यहाँ पे देखने को मिल सकती है एंड उसके ऊपर हमें फोकस रखना होगा, क्योंकि अगर वो छोटी गैप होगी, प्राइस ज़्यादा दूर नहीं होगा, तो उसको करंट प्राइसेस में यहाँ पे फिलअप कर लेगा। डोमिनेंस की दोस्तों बात करें तो डोमिनेंस एक्जैक्टली थोड़ा सा ऊपर चली गई है, जो हम लोगों ने यहाँ पे लाइन लगाई थी, तो इसको मैं फिलहाल में रिमूव कर देता हूँ। एंड जो हमारा मेजर कह सकते हैं कि जो लेवल है रेजिस्टेंस का, वहाँ पे जो डोमिनेंस है वो स्टिल यहाँ पे इंटैक्ट करी है। एंड इसके ऊपर मैंने आपको बताया कि अगर 66% के ऊपर डोमिनेंस चली जाती है तो फिर कोई भी सेंस नहीं बनेगा हमें रुकने का, अल्ट्स के अंदर हमें एग्जिट होना होगा। लेकिन हाँ, यहाँ से कोई भी रिजेक्शन मिलता है तो वो अल्ट्स के लिए एक फुल फ्यूल यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे जो अल्ट्स हैं वो BTC pair में अच्छे खासे टूट चुके हैं। एंड अगर ये डोमिनेंस और ज़्यादा इंक्रीज होती है तो मे बी उनको बहुत ज़्यादा बॉटम तक ले आ सकती है। तो यहाँ से अगर डोमिनेंस गिरती है, अल्ट्स के लिए एक हेल्थी चीज़ होगी, वो वापस से पंप अप करेंगे और हम सबको चांस मिलेगा वापस से अल्ट के अंदर जाने का। तो अपॉर्चुनिटीज़ आती रहेंगी, बस हमें थोड़ा सा वेट यहाँ पे करना है। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं तो ये है दोस्तों इथेरियम। एंड जैसे मैंने आपको बताया कि डोमिनेंस पंप हो रही है, वैसे ही दोस्तों इथेरियम की बात करें तो यहाँ पर है एक बुल फ्लैग, जो कि आप क्लियरली देख सकते हो। यानी कि अगर इथेरियम यहाँ से ब्लास्ट कर लेता है लगभग लगभग $470 के लेवल को, तो इथेरियम हमें मिल सकता है $547 के मेजर टारगेट पे। इसके मिड में भी आप टारगेट यहाँ पे इजीली अरेंज कर सकते हैं, बट ये लेवल थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। दो बार तो यहाँ पे रिजेक्शन मिल चुका है, लेकिन अगर इस बार प्राइस ऊपर चला गया तो चांसेस हाई हो जाएंगे कि मार्केट अप डायरेक्शन में जाएगा और जो हमारा टारगेट है उसको मीटअप यहाँ पे करने वाला है। इसके साथ दोस्तों बात करते हैं EMA ribbon के बारे में। तो EMA ribbon अच्छा खासा सपोर्ट दे रही है, तो कोई भी टेंशन वाली भी फिलहाल में बात नहीं है। बस देखते हैं कि ये जो लेवल है $470 का, अगर ये प्रॉपरली ब्रेक हो जाए तो मार्केट अच्छा खासा ऊपर की तरफ जा सकता है। वहीं पे दोस्तों बात करते हैं वॉल्यूम की, तो वॉल्यूम प्योर तरीके से डिक्लाइन हो गया है, यानी कि मे बी अगर इसको ब्रेक करता है तो एक अच्छे वॉल्यूम से कर सकता है, और शायद इसी के लिए bitcoin भी यहाँ पे रुका हुआ है। तो ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि मॉर्निंग तक हमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है। अगर अपसाइड में मिलता है तो स्पीड ब्रेकआउट होना चाहिए जिसमें वॉल्यूम भी अच्छा है, कैंडल भी बढ़िया है, तो हम कह सकते हैं कि ये जो मार्केट है वो स्पीडली यहाँ पे ऊपर की तरफ जाने वाला है। इंडिकेटर्स की बात करें तो मैकडी में भी डबल बॉटम बनाने की कोशिश कर रहा है, बट अभी तक क्रॉस ओवर हुआ नहीं है, तो बिना क्रॉस ओवर हुए हम ज़्यादा चीज़ इसके लिए नहीं बोल सकते। RSI थोड़ा सा ठीक है, 60 के ऊपर आने की कोशिश कर रहा है। अगर ये 60 के ऊपर स्टेबल हो जाता है 9:30 बजे रात को, क्योंकि 4 our candle close होगी, then chances बढ़ जाएंगे कि जो मार्केट है इथेरियम का वो पंप होना चाहता है और अच्छा खासा ऊपर लेवल तक यहाँ पे जाना चाहता है। तो आप थोड़ा सा इन पर ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों बात करें लाइट कॉइन की, तो लाइट कॉइन फाइनली दोस्तों हमारा जो रेजिस्टेंस लेवल इसको ब्रेक कर गया है एंड ऊपर की तरफ चला गया, जो कि आपको मैंने टारगेट बताए थे।
कि अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है तो एटलीस्ट जो इसकी हाइट है $64 वहाँ तक हम टारगेट ले सकते हैं। एंड प्रॉपरली आप ये चीज़ देख सकते हो कि मार्केट ने लगभग लगभग 9% का यहाँ पर रिटर्न दिया है। तो ये एक अच्छी बात है जहाँ पे कि मार्केट ऑलरेडी ब्लास्ट करके आगे निकल गया है। एंड अभी का जो अगला टारगेट हम ले सकते हैं वो $68 के आसपास है, तो इसके ऊपर आप फोकस यहाँ पे रख सकते हो। एंड यहाँ पे जो मैंने आपको ये एरो बना के बताया था कि यहाँ पे वॉल्यूम डिक्लाइन हो रहा है, इसका मतलब कोई ना कोई सा एक मेजर ब्रेकआउट हमें देखने को मिल जाएगा, तो वो चीज़ यहाँ पे मिल चुकी है, जिसके अंदर आप अगर वॉल्यूम्स की बात करें तो वॉल्यूम भी अच्छा खासा यहाँ पे आया हुआ है। नेक्स्ट दोस्तों बात करते हैं तो ये है दोस्तों लिंक, जो कि स्टिल प्राइसेस से नीचे नहीं वापस ऊपर आ गए, तो आप इसको एक तरीके से fakeout थोड़ा सा कह सकते हो। बट स्टिल अभी हमें ये देखना होगा कि जो प्राइसेस है वो $13.3 के ऊपर ब्रेक करते हैं या फिर नहीं करते, क्योंकि जब तक इस लेवल को ब्रेक नहीं करेंगे लिंक में हम कोई भी बहुत बड़ा शूटअप नहीं देख सकते। एंड स्टिल चांसेस रहेंगे कि जो प्राइसेस है वो 11.5 के बीच में आ सकते हैं, यानी कि इस वाले बॉक्स में। Then शायद हमें कोई अलग चांसेस ऐसे अपसाइड में जाते हुए मिल सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों BNB, जो कि फाइनली अपने बेस पे आके वापस बाउंस करा है। तो इसको पेनेंट कहना तो एक तरीके से सही नहीं होगा, पर हाँ आप इस डिसेंडिंग ट्रायंगल की तरह इसको फॉर्म कर सकते हैं। एंड इसकी जो हाइट का टारगेट होगा वो लगभग लगभग यहाँ पे $29 होगा, क्योंकि ये जो लेवल है ये यहाँ पे ब्रेक हो गया है। एंड प्रॉपर तरीके से अगर ये ऊपर जाता है तो लगभग $29.5 हम एक टारगेट को लेके चल सकते हैं। एंड जैसे हमने पहले भी बात करी थी यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर के लिए, तो लगभग ये शोल्डर ऐसा बना है, बट प्रॉपरली तो नहीं कह सकते क्योंकि बहुत ज़्यादा बार यहाँ पे टच करा, तो इसको एक डिसेंडिंग ट्रायंगल कहना ज़्यादा बेटर रहेगा। और BTC अगर बुलिश होता है, सारी चीज़ बुलिश होती हैं, तो ऑब्वियसली BNB को भी ऊपर पुश कर लेंगी, तो आप इस लेवल तक का वेट कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पे हमें एक हेड एंड शोल्डर बनता हुआ मिल जाएगा, जिसकी अगर प्रॉपरली ब्रेकआउट हमें मिल जाता है तो यहाँ से आपको टारगेट करीबन करीबन मिलेगा ऊपर $33.5 पे। अगर यहाँ पे हमें कोई रेजिस्टेंस देखने को ना मिले, सारी चीज़ें प्रॉपरली जाती हैं, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों XRP, जो कि इस लाइन को अभी भी सपोर्ट लिए हुए हैं यहाँ पे फिलहाल में। बट यस हमें मेजरली वेट करना होगा इस वाले पेनेंट के ब्रेकआउट का। एंड इसका जो ब्रेकआउट लेवल है वो लगभग 0.26400 के ऊपर है, तो इसके ऊपर अगर कोई भी ब्रेकआउट मिलता है then हम लोग एक आराम से ट्रेड यहाँ पे कर सकते हैं। और ज़्यादातर चांसेस अब यही बन गया XRP में कि ऊपर की तरफ ब्रेक करेगा, क्योंकि जितना भी ज़्यादा ये नीचे जाने की कोशिश कर रहा था वो तो चीज़ नहीं हो पा रही है। एंड इवन that इसके साथ साथ बात करूँ तो यहाँ पर भी हमें एक classical head and shoulder pattern देखने को मिल रहा है। तो ये चीज़ें ज़्यादातर यही इंडिकेट करें कि कहीं ना कहीं जो प्राइसेस हैं वो ऊपर की तरफ ब्रेक कर सकती हैं। और इसकी हाइट की अगर बात करें ब्रेकआउट पॉइंट के बाद से, तो लगभग जो प्राइसेस है वो 0.3 के आसपास तक यहाँ पे हिट कर सकती है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ ये ध्यान रखिए कि अभी भी ये रेजिस्टेंस के नीचे जब तक ये ब्रेक नहीं होगा तब तक आप इसमें एंट्री ढंग से नहीं कर पाओगे, तब तक हो सकता है कि मार्केट रिजेक्ट हो जाए। बट अभी जो ज़्यादा चांसेस हैं यानी 70-80% चांस हम कहें तो वो इसके ऊपर जाने के यहाँ पे बन रहे हैं। नेक्स्ट दोस्तों बात करें तो ये है दोस्तों नियो, जो कि बिल्कुल एज it is same चल रहा है BNB की तरह। एंड नियो के अंदर भी ये पेनेंट आप कह सकते हो कि ब्रेक हो गया है वापस से स्टार्टिंग, तो अभी के लिए जो टारगेट है वो 16.6 का हम सेट कर सकते हैं, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा $17.4 का। बाकी इसमें देखते हैं कि अगर कोई और ज़्यादा प्रोग्रेस मिले। बाकी अगर मैं इस चीज़ को पूरा रिमूव कर देता हूँ और यहाँ से हम एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं, तो ये जो ट्रेंड लाइन है ये ऑलरेडी यहाँ पे ब्रेक हो गई है, जो कि व्हाइट कलर की आप देख सकते हो। और इसके ब्रेक होने का मतलब कहीं ना कहीं ये है कि जो नियो का डाउन ट्रेंड था वो इस चैनल में से भी यहाँ पे ब्रेक हुआ है, जो कि अगर प्रॉपर तरीके से वापस शूट करता है तो $25.8 हमारे लिए सबसे ज़्यादा हाईएस्ट लेवल यहाँ पे होने वाला है। बट अभी इसका कंफर्मेशन प्रॉपरली हमें मिला नहीं है। एटलीस्ट जो हमारा ये लेवल है पहले ये टच हो जाए 16.5 का, एंड इसके ऊपर अगर मार्केट आता है then हम लोग फिर 25-26 डॉलर को ईजिली टारगेट यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों जो कॉइन है दोस्तों वो है यहाँ पे डॉट टोकन, जो कि नीचे आने का नाम नहीं ले रहा है। एंड ऑब्वियसली ये जो चैनल था ये थोड़ा सा इनवैलिड हो जाता है क्योंकि प्राइस साइडवेज में जा रहा है। तो यहाँ पे हमें वेट करना होगा कि प्राइसेस हमें क्या चीज़ें ऑफर करती हैं। इसको अगर मैं पूरी तरीके से रिमूव कर दूँ और सिंपली इसको ड्रॉ करूँ तो हमें यहाँ पर एक बेस अपर लाइन देखने को मिल रही है, और अगर आप यहाँ से देखें तो आपको एक पेनेंट देखने को मिल रहा है जिसका ब्रेकआउट पॉइंट $4.6 पे है। और अगर ये प्रॉपर तरीके से ब्रेकआउट करता है तो आप इसकी हाइट को यहाँ से नाप सकते हो $5.1 के करीबन करीबन। और नीचे का जो बेस है अगर उसकी बात करें, आपको शॉर्ट का ट्रेड देखना है तो एटलीस्ट आप वेट करो $4.2 के ब्रेक होने का। अगर ये ब्रेक होता है तो प्राइसेस यहाँ से भी ड्रॉप कर सकते हैं 3.6 तक। फिलहाल में बायस अभी अपसाइड में रहेगा जब तक bitcoin और इथेरियम पंप हो रहे हैं। अगर bitcoin इथेरियम में कोई भी डंप आता है या फिर डोमिनेंस गिरना नीचे चालू होती है तो ये सारे कॉइन के बायस शॉर्ट की तरफ शिफ्ट यहाँ पे हो जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये दोस्तों है bitcoin कैश, जो कि क्लियर कट आपको आइडिया नहीं मिलेगा, बट जो हमारा एक बेस लेवल है वो फिलहाल में $251 का इसको संभाले हुए है। एंड एक बार अगर यहाँ से वापस प्राइस शूटअप होता है तो हमारा जो मेजर लेवल है $265 का, ये ब्रेक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब ये ब्रेक होगा तभी प्राइसेस यहाँ पे ऊपर की तरफ शूट कर पाएंगे। एंड इसके साथ आप हाइट की बात कर सकते हो ऑलमोस्ट इसकी, तो अगर यहाँ से हमें कोई भी ब्रेकआउट देखने को मिलता है अप साइड में तो लगभग $297 उसका टारगेट यहाँ पे होने वाला है। तो इसको भी आप चेकआउट कर सकते हो। वही 300 का लेवल है जिसके लिए हम लोग बहुत टाइम से बात कर रहे थे। एंड यस, यहाँ पे आपको एक स्लांट हेड एंड शोल्डर मिल जाएगा। ये वाला आप कह सकते हो कि ये शोल्डर है, ये हेड है, और कहीं ना कहीं यहाँ पे एक शोल्डर बन जाएगा अगर इसी तरीके से प्राइसेस यहाँ पे बूम करना चाहते हैं। तो ये लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि $250 का है, ये क्रैश नहीं होना चाहिए। अगर ये क्रैश होता है तो फिर चांसेस बहुत रहेंगे कि मार्केट कहीं ना कहीं ज़्यादा डीप डाउन यहाँ पे कर जाएगा। तो बस दोस्तों आज के सारे के सारे कॉइन्स यहाँ पे हो गए हैं एंड आप नज़र रख सकते हो अच्छे प्रोजेक्ट्स के ऊपर। अब चलते सीधे अपनी न्यूज़ पे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जो न्यूज़ आ रही है दोस्तों वो आ रही है binance की तरफ से। और binance ने दोस्तों यहाँ पर 80% USA को कवर कर लिया, यानी कि जो binance का .us का आप कह सकते हो जो एक्सचेंज है वो यहाँ पर अब 80% से ज़्यादा USA के अंदर सर्विस दे रहा है। तो फिलहाल में उन्होंने अपनी एक नई सर्विस चालू कर दी है नॉर्थ कैरोलाइन के अंदर। और नॉर्थ कैरोलाइन में बात करें तो 10.5 मिलियन रेसिडेंट्स वहाँ पर रहते हैं। पहले ये 13 स्टेट्स में सर्विसेज देते थे, अब 4 नई स्टेट और ऐड हुई हैं। तो लगभग लगभग 80% या उससे ज़्यादा का इन्होंने USA का एरिया यहाँ पे कवर कर लिया। और अगर ये इसी तरीके से एरिया कवर करते हैं तो आप सोच सकते हो कि कंपनी के पास बिजनेस अच्छा आएगा, बिजनेस अच्छा आएगा तो कहीं ना कहीं वो इन्वेस्ट करेंगी, नए प्रोडक्ट्स को डेवलप करेंगी और इन सभी का बेनिफिट उन लोगों को यहाँ पे हो सकता है जो कि इसके शेयर होल्डर्स हैं, यानी कि इनके जो टोकन्स हैं उनके। लेकिन फिलहाल में तो गिरावट हमें देखने को मिल रही है क्योंकि कॉइन्स का आपको पता है कि उनकी साइकिल वाइज चलता है, लेकिन अगर हम थोड़ा लॉन्ग टर्म फ्यूचरिस्टिक देखें तो कहीं ना कहीं ये कंपनीज हर कंट्रीज़ में फैल जाएंगी आने वाले 2-3 साल के अंदर, एंड उस टाइम पे हमें बहुत ज़्यादा मास वॉल्यूम इनके ऊपर देखने को यहाँ पे मिल सकता है। अगली दोस्तों यहाँ पे जो खबर आ रही है दोस्तों आ रही है Paypal की तरफ से। Paypal ने दोस्तों सभी यहाँ पे USA के लिए यानी कि पूरे USA के लिए चालू कर दी है अपनी सर्विसेज को, एंड जितने भी यहाँ पे एलिजिबल पर्सन होने वाले हैं जिनको कि Paypal की सर्विस मिलेगी उन सभी के लिए यहाँ पे ट्रेडिंग लाइव हो जाएगी। तो Paypal ने चीज़ यहाँ पे बताई कि जितने भी क्रिप्टो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म और जो पेमेंट्स है वो सारी की सारी लाइव होने वाली है उन सभी एलिजिबल कस्टमर के लिए जो कि यूनाइटेड स्टेट में, कोई भी लिमिट नहीं है इसमें, पूरे यूएस के लिए यहाँ पे हो गया है। एंड साथ ही जो लास्ट टाइम इनकी लिमिट थी $10,000 की, क्योंकि इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो यहाँ पर इन्होंने एक्सटेंड कर दिया उसको $20,000 पर वीक, यानी कि एक बहुत ही ज़्यादा गजब बात है। और इतनी ज़्यादा होने से क्या होगा कि अब जो यूज़र्स हैं वो ज़्यादा खरीद पाएंगे, ज़्यादा सेल कर पाएंगे। बट वो पंगा जो इन्होंने लगा रखा है कि आप बाहर नहीं बेच सकते, वो थोड़ा सा अजीब लगता है। अगर वो शॉर्ट आउट हो जाए तो हो सकता है कि लोग Paypal से खरीद के binance पे सेल करें या फिर अलग एक्सचेंजेस में यहाँ पे जा सकते हैं। बाकी 26 मिलियन मर्चेंट्स पे ग्लोबली शिफ्ट हो जाएंगे एंड बहुत सारी चीज़ें हैं, तो देखते हैं कि Paypal और क्या धमाल करता है। लेकिन ये बात तो है कि जो ग्लोबल एडॉप्शन है उसमें कहीं ना कहीं इन्होंने यहाँ पे साथ दे दिया है। अगली दोस्तों अभी जो खबर आ रही दोस्तों आ रही Akropolis की तरफ से, एक प्रोजेक्ट है, कॉइन है, शायद आपने नाम सुना हो। तो डीफाई प्रोटोकॉल है बेसिकली ये, जहाँ पे कि इसके अंदर हैकिंग हुई है जिसमें से 2 मिलियन डाई टोकन्स यहाँ पे चोरी हो गए। तो इन्होंने बेसिकली ट्वीट करके बताया कि हम लोगों को यहाँ पे एक हैक देखने को मिला स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स में, जो कि हमारे सेविंग पूल में था। और इनका सेविंग पूल फिलहाल में दो चीज़ों को कंडक्ट करता है, Curve Y and Curve S USD, यानी कर्व जो कॉइन है उसके जो पूल्स हैं यहाँ पर, जहाँ पे कि इसमें से डाई टोकन इनके चोरी हुए हैं जो कि 2 मिलियन के आसपास के हैं, जो कि एक बहुत ज़्यादा ही बड़ी बात है। बट इन्होंने कहा कि हमने आइडेंटिफाई कर लिया है हैक कैसे हुआ, क्या हुआ है, तो उसके ऊपर ये काम कर सकते हैं। बट ये चीज़ पहले भी कहा थी, अभी भी कहूँगा, सभी प्रोजेक्ट नए जो है उनमें थोड़ा संभल के रहो, क्योंकि अगर ऐसी कोई हैकिंग होती तो प्राइसेस सडनली डाउन हो जाते हैं। स्टॉप लॉस मैंडेटरी है, बिना स्टॉप लॉस लगाए इस मार्केट में काम मत करो। अगली दोस्तों यहाँ पे जो खबर आ रही दोस्तों आ रही है तेजोस की तरफ से। तेजोस ने दोस्तों यहाँ पर एक नई अपडेट लेके आ गया जिससे कि जो आप कह सकते हैं जो ट्रांजैक्शन फीस लगती है, जो गैस फीस लगती है, वो यहाँ पे 75% कम हो गई। तो बेसिकली यहाँ पर एक अपडेट इनका बहुत टाइम से पेंडिंग था जिसका नाम था डेल्फी। और डेल्फी जो एक अपडेट था वो कुछ इस तरीके का अपडेट है जहाँ पे कि अगर आप यहाँ पे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट इनकी चेन के ऊपर डिजाइन करते हो यानी कि तेजोस के ऊपर, तो आप यहाँ पे 75% गैस फी को डिस्काउंट ले सकते हो, यानी कि कम हो चुकी है। तो आपको बहुत ज़्यादा कम कॉस्ट में आप डीफाई प्रोडक्ट इस पर बिल्ड कर सकते हो जो कि यहाँ पर तेजोस की चेन पे। तो कहीं ना कहीं डीफाई को अट्रैक्ट करने के लिए चीज़ें हैं एंड डीफाई अगर इनकी ब्लॉकचेन पर बनता है तो इनकी ब्लॉकचेन का भी जो यूज़ केस है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे शुरू हो जाएगा। तो आप तेजोस को भी चेकआउट कर सकते हो, अगर डेवलपर्स वहाँ पे जा रहे हैं, गिटहब पे काम हो रहा है, then Tezos एक चॉइस हमारे पास और यहाँ पे आ सकता है। अगली दोस्तों यहाँ पे जो खबर आ रही है दोस्तों आ रही है यूनिस्वैप की तरफ से एंड ये खबर सुन के आपको थोड़ा सा धक्का लग सकता है।
एंड मे बी आपको थोड़ा कॉशियस भी रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो यूनिस्वैप की फार्मिंग है वो 4 दिन में एंड हो रही है, यानी कि आज 13 तारीख है, 14, 15, 16, 17, 17 तारीख को यहाँ पे एंड हो जाएगी और पोटेंशियल यहाँ पे 1.1 बिलियन की इथेरियम मार्केट में डंप हो सकते हैं। ये क्यों हो सकते हैं वो आपको बता देता हूँ, क्योंकि आप सभी को पता है मैंने लास्ट टाइम भी यूनिस्वैप की जो न्यूज़ है वो कवर करी थी कि इनका एक कम्युनिटी कॉल हुआ था जो कि अचानक से इन लोगों ने कर लिया था एंड वो कम्युनिटी कॉल में कोई भी रिजल्ट आया ही नहीं है, यानी कि यहाँ पे कोई भी डायरेक्शन ही नहीं मिला यूनिस्वैप में, कोई प्रपोजल नहीं आया, कोई सबमिट नहीं हुआ या कुछ भी चीज़ ये नहीं हुई कि फार्मिंग को आगे बढ़ाना है या फिर जो लॉन्चेस उनका क्या करना है, जो नए रिवॉर्ड्स उनका क्या करना है, मतलब कुछ भी वहाँ पर डिस्कस नहीं हुआ है। एंड अगर ये चीज़ डिस्कस नहीं हुई इसका मतलब जो इन्होंने पहले चीज़ें सेट करी थी वो चीज़ें वैसी रहेंगी, और अगर ये ऐसी रहती तो इनके पास टोटल 4 इथेरियम के पूल्स हैं, लिक्विडिटी पूल, जो कि सितंबर 17 को अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर सितंबर 17 से यहाँ पे रन कर रहे हैं और अभी तक उसके अंदर 583,333 यानी कि 5,83,000 यूनी जो है पर वीक यहाँ पे उसके अंदर आए, पर वीक पर पूल के हिसाब से। तो आप 4 पूल का आप लगा लो हिसाब इसमें मल्टीप्लाई करके। और यही दोस्तों एक चीज़ है जो कि टेंशन में डाल रही है, क्योंकि अभी वैसे ही यूनी का प्राइस बहुत कम है, एयर ड्रॉप के कारण बहुत ज़्यादा सेलिंग हुई है, उसके बाद बीच में जो टोकन्स पे गए हैं उससे भी बहुत ज़्यादा सेलिंग हुई है, और अगर ये टोकन सब मार्केट में वापस आते हैं तो हमें वापस से सेल ऑफ देखने को मिल सकता है, सिर्फ यूनी में ही नहीं बल्कि इथेरियम में भी, क्योंकि इथेरियम के जो ये 4 पूल हैं कहीं ना कहीं इथेरियम बेस भी हैं, तो इथेरियम जब यहाँ से अनलॉक होंगे तो 1.1 बिलियन के इथेरियम यहाँ पे मार्केट में आएंगे। हो सकता है कुछ इन्वेस्ट हो जाए, कुछ अलग चले जाएँ, बट मेजोरिटी लोग मे बी, क्योंकि प्राइसेस इथेरियम के फिलहाल में अच्छे हैं तो डंप करने की पॉसिबिलिटी यहाँ पे हो सकती है। तो थोड़ा सा कॉशियस रहें इथेरियम और यूनी से, देखते हैं कि इस महीने में क्या चीज़ें निकलती हैं, लेकिन अगर कोई डंप मिलता है तो आप स्टॉप लॉस जरूर लगा लेना, बिना स्टॉप लॉस के काम मत करना। अगली दोस्तों यहाँ पे जो खबर आ रही है दोस्तों वो आ रही है रशिया की तरफ से, और यहाँ पर कुछ नए रूल्स और पेनल्टीज आ गई हैं क्रिप्टो ओनर्स के लिए। हालांकि यहाँ पे आपको सारी चीज़ें गवर्नमेंट को बतानी होंगी, चाहे वो क्रिप्टो ओनर हो, एक्सचेंजेस हो, माइनर्स हो, एंड अगर आप नहीं करते तो आपको पेनल्टी डिक्लेयर होगी अंडर the crypto transaction. और यहाँ पे ये सारे का जो इनका लो है वहाँ पे अप्लाई हो जाएगा जनवरी से 2021 से। और यहाँ पे ये भी बताया कि आप सिर्फ 6 लाख रूबल यानी कि $7,757 तक का ही एक साल के अंदर यानी कैलेंडर ईयर जो कि जनवरी से दिसंबर होता है उसमें आप ट्रेड कर सकते हो। अगर आप एक्सिट करते हो तो आपको सारी डिटेल देनी पड़ेगी, सारी चीज़ें पता नहीं पड़ेंगी। एंड यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं और बेसिकली लोग मॉनिटर ही करने वाले हैं ये सारी चीज़ें लाकर, तो अब देखते हैं कि क्या चीज़ें निकल के आती हैं। बट चलो ठीक है, यूज़र्स पे तो आप मॉनिटर कर लोगे, बट ट्रांजेक्शन अंडरग्राउंड भी बहुत सारे होते हैं, देखते हैं कि उनको कैसे ये लोग टेकल यहाँ पे कर पाते हैं। अगली दोस्तों यहाँ पे जो खबर आ रही है दोस्तों हमारी बिट पे की तरफ से, और बिट पे दोस्तों यहाँ पे कमाल के फीचर्स लेके आ गया है। आप कह सकते हो इंटरप्राइजेस के लिए जो लोग यहाँ पे अपनी कंपनीज रन करते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने बहुत सारे फीचर्स को यहाँ पे रोल आउट करा, जिसमें है पेरोल यानी कि जो सैलरीज देने का काम होता है वो, कस्टमर कैश आउट रिक्वेस्ट, किसी को कैश आउट करना है, कॉन्ट्रैक्ट पेमेंट से, रिवॉर्ड इंश्योरेंस है, सेटलमेंट विद मार्केट प्लेस है, और ये सारे के सारे फीचर अब बिट पे के अंदर आ चुके हैं।
और 2013 से कंपनी काम कर रही है। इन्होंने सिंपल सा बोला कि जो भी पेमेंट हमको रिसीव होगा हम उसको कंपनी यहाँ पे एक्सचेंज कर देगी 1% फीस के साथ, और इसमें कोई भी यहाँ पे फॉरेन फीस इंक्लूड नहीं होगी। तो ये काम जो बैंकिंग पहले करा करती थी वो सारे काम कहीं ना कहीं हमें डीफाई के सेक्शन में शिफ्ट हुए मिल रहे हैं एंड यही चीज़ें डीफाई को आगे ग्रो करेंगी एंड जो अवेयरनेस है लोगों में वो भी बढ़ाएंगी एंड हो सकता है जो बैंकिंग का ट्रैफिक है वो हमें बहुत ज़्यादा हद तक यहाँ पे शिफ्ट होता हुआ मिल जाए और इस चीज़ों से हम लोगों की लाइफ भी बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगी, क्योंकि क्रिप्टो को आज के टाइम में यूज़ करना थोड़ा सा टफ है, पहले जितना नहीं है पर फिर भी आज के टाइम में टफ है। तो जो नए लोग इस मार्केट में एंटर करेंगे उनके लिए चीज़ें बहुत ईजी होंगी। बड़े बड़े बिजनेसेस कॉर्पोरेट जब इसको एक्सेप्ट करेंगे तो आप खुद सोच सकते हो कि जो अवेयरनेस है वो किस लेवल पर यहाँ पे होने वाली है। एंड अवेयरनेस की दोस्तों बात करें तो आज की जो आखिरी न्यूज़ आ रही है दोस्तों वो भी आ रही है अवेयरनेस की तरफ से, क्योंकि यहाँ पे जो यूएस की एक कंपनी है जिसका नाम है पेनिनसुला वीज़ा, वो दोस्तों अब यहाँ पर bitcoin को एक्सेप्ट करेगी आपके पासपोर्ट के लिए। आपकी जो भी आप ट्रेवल की पे करना चाहते हो, पासपोर्ट एंड वीज़ा के लिए आप जो भी सर्विसेज चाहते हो वो सारी यहाँ पे करने वाली है। और ऑफिशियल इनकी वेबसाइट पे भी यहाँ पे दिया है, जो कि आप देख सकते हो कि अगर आप पासपोर्ट और वीज़ा के एक्सपेंड करना चाहते हो पेनिनसुला वीज़ा के थ्रू, तो यहाँ पर अब वो यहाँ पे bitcoin को एक्सेप्ट करेंगे सिलेक्टेड पासपोर्ट सर्विस के लिए, जो कि कॉइनबेस के थ्रू होने वाली। बट इन्होंने कहा कि फ्यूचर में और भी ज़्यादा सर्विसेज को लोग इंक्लूड कर सकते हैं और ये सारे कार्यकांड सिर्फ एक ही वजह से हुए हैं जो कि है कोविड-19, यानी कि पेंडेमिक में जो कैश का आउटफ्लो इतना रहा नहीं है, लोग उसको लेना भी इतना पसंद नहीं करते हैं। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं जो चीज़ें वो डिजिटल हो रही हैं और मे भी शायद आने वाले टाइम में यूएस डॉलर अगर वो डिजिटल होता है तो उसको भी यहाँ पे इंक्लूड करा जा सके। सो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद होगी। दोस्तों को वीडियो आपको पसंद हो प्लीज़ तो वीडियो को लाइक करेगा, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो डिसलाइक करेगा। आज के लिए माफ़ी चाहूँगा, आज आपको थोड़ा शोर ज़्यादा सुनने को मिला होगा, बट आप समझ सकते हैं कि क्रैकर्स और ये सारी चीज़ें हैं, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा। बट ट्राई करते हैं कि कल से मॉर्निंग में वीडियो शिफ्ट कर दें ताकि आपको प्योर वीडियो यहाँ पे मिल सके बिना किसी नॉइस के। बाकी दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और चैनल को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं मिलता हूँ आपसे वीडियो कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.